हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GYAN RATH चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने जो ENGINEERING DRAWINGS है उसका फ्रेंड्स जो क्लास सिक्स है यानी पार्ट सिक्स लेके आया हूँ। इसमें जो ENGINEERING DRAWINGS के इम्पोर्टेंट जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जो आपके ALP TECHNICIAN RAILWAY के जो CBT 2 पेपर होगा फ्रेंड्स, उसमें जो ENGINEERING DRAWINGS वाला पोर्शन है पेपर पार्ट ए का, उसके लिए काफ़ी मददगार सिद्ध होंगे। तो फ्रेंड्स ये इसका पार्ट सिक्स है। जिन जो लोग अभी नए हैं, जिन्होंने अदर पार्ट नहीं देखे हैं, वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से जो आगे के पार्ट्स अपलोड हो चुके हैं फ्रेंड्स उनको देख सकते हैं। और फ्रेंड्स एक बात और फ्रेंड्स, जो लोग अभी हमारे चैनल पर नए हैं और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स, तो नीचे रेड कलर में फ्रेंड्स सब्सक्राइब्स का बटन दिख रहा होगा, तो हमारे उस पर क्लिक कर लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स इससे ये फ़ायदा होगा कि जब कभी मैं नई वीडियो अपलोड करूंगा तो अगर आप सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकन दिख रहा होगा उसको प्रेस कर देंगे तो इससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। फ्रेंड्स यहाँ पर जो है ALP CBT 2 से रिलेटेड सारे वीडियोज अपलोड किए जाते हैं, जैसे कि ENGINEERING DRAWINGS, units and measurement, basic science वाला पोर्शन आपका, ये जो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है आईटीआई का, उससे जो इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं उनके वीडियोज भी यहाँ पे अपलोड किए जाते हैं। तो इसलिए फ्रेंड्स जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा तो उस पर क्लिक कर बेल आइकन को दबा दें और सब्सक्राइब करने से आपको पल पल की रेलवे से जुड़ी अपडेट्स आपको मिलती रहेगी। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं <clears throat> आज का क्वेश्चन। फ्रेंड्स इसमें पहला क्वेश्चन है, to avoid warping in drawing boards we use. Friends जो ड्राइंग बोर्ड्स होता है उसमें जो वार्पिंग होती है, वार्पिंग मीन्स होता है फ्रेंड्स जो जब हम ड्राइंग बोर्ड्स को यूज करते हैं तो कहीं से ऊपर नीचे यानी टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। इन सब चीज़ों से बचने के लिए हम किस चीज़ का यूज करते हैं? तो ऑप्शन ए है stacks, option B battens, option C strips या option D none of these. तो फ्रेंड्स जो इसका सही आंसर होगा वो होगा फ्रेंड्स कि जब भी वार्पिंग से बचने के लिए हम जो है ड्राइंग्स बोर्ड्स होता है उसमें ऑप्शन बी बैटन्स का यूज करते हैं। फ्रेंड्स आपको बताया भी था मैंने इससे पहले वाली वीडियोज में कि जो बैटन्स होते हैं फ्रेंड्स उनका यूज जो ये कनेक्टिंग स्ट्रिप्स होती है, कनेक्टिंग कनेक्ट करने वाली पट्टियाँ होती है जो हमारे ड्राइंग्स बोर्ड्स को जोड़ के रखती है। तो फ्रेंड्स आइए बताते हैं आपको कि ये बैटन्स क्या होती है। तो फ्रेंड्स ये देखिए फ्रेंड्स, ये रही, ये रहा फ्रेंड्स ड्राइंग्स बोर्ड्स। तो इसमें फ्रेंड्स जो ये बॉटम होता है, ये तो बॉटम हो गया, और फ्रेंड्स ये बैटन्स ये वाला पोर्शन, ये देखिए फ्रेंड्स ये दो पट्टियाँ जो ये आपकी जो ये दो पट्टियाँ लगी है, पहली पट्टी ये और दूसरी पट्टी ये, तो इनको बैटन्स बोलते हैं। तो फ्रेंड्स ये बैटन्स क्या करती है कि इसको जो इसकी जो प्लेनलेस होती है यानी समतल होता है, इसको समतल बनाए रखते हैं कि जिससे ये टेढ़ा मेढ़ा ना हो। तो फ्रेंड्स आपको पता लग गया होगा कि वार्पिंग से बचने के लिए हम जो है आपका बैटन्स का यूज करते हैं। काफ़ी बार ये भी बताया था आपको कि एबनी जो ये होता है, ये भी बहुत बार पूछा जाता है कि एबनी का यूज कहाँ पे होता है। तो एबनी का यूज फ्रेंड्स जो टी स्क्वायर होता है इस फॉर्म का कुछ होता है, तो इसके लिए एबनी का यूज किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, To draw horizontal lines, vertical lines and incline lines which instrument is used. Friend इसमें बोल रहा है कि क्षैतिज रेखाएँ, ऊर्ध्वाधर रेखाएँ और जो इंक्लाइन यानी तिरछी रेखाएँ खींचने के लिए हम किस चीज़ का यूज करते हैं। Option A T square, option B protractor, option C mini drafter या ऑप्शन डी फ्रेंच कर्व। तो फ्रेंड्स सोचिए आप पहले क्या हो सकता है, और फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर होगा फ्रेंड्स वो है option number C mini drafter. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा गया है फ्रेंड्स कि जो हॉरिजॉन्टल लाइंस, वर्टिकल लाइंस और इंक्लाइन लाइंस किससे ड्रॉ होती है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा सी मिनी ड्राफ्टर। पिछले वीडियो में आपको बताया था कैसे यूज करते हैं, फिर भी एक बार आप दोबारा से देख लो फ्रेंड्स कि मिनी ड्राफ्टर ऐसा कुछ होता है जो जिनके टेक्निकल ना पढ़ा हो, ट्वेल्थ पीसीएम वाले उनको तो नहीं पता होगा, परंतु आईटीआई वाले, डिप्लोमा वाले और बीटेक वालों को तो ये यूज भी किया होगा। तो फ्रेंड्स ये हो गया, यहाँ पे ये इसको हम जो है ड्राइंग बोर्ड पे फिक्स करते हैं और ये वाला पोर्शन जो होता है ये घूमता रहता है। इससे फ्रेंड्स ये देखिए आपको इससे हॉरिजॉन्टल लाइंस खींचते हैं हम, इससे वर्टिकल लाइंस खींचते हैं और इससे इंक्लाइन लाइंस खींचते हैं और इससे एंगल वगैरह भी मेजर करते हैं। तो ये रहा फ्रेंड्स मिनी ड्राफ्टर। इससे हम तीनों चीज़ों तीनों चीज़ करते हैं। क्या क्या फ्रेंड्स, ये हॉरिजॉन्टल लाइंस के लिए, ये वर्टिकल लाइंस के लिए और ये इंक्लाइन लाइन के लिए। तो फ्रेंड्स आपको अब पता लग गया होगा कि ये सब किससे होता है, मिनी ड्राफ्टर से। Okay friends, friends next question है मैकेनिकल पेंसिल की थिकनेस कितनी होती है। तो फ्रेंड्स इससे पहले मैंने जो आपका एक वीडियो बताया था कि उसमें कौन सी पेंसिल कहाँ पे यूज होती है वो सब पिछले वीडियो में बताया। तो जिन फ्रेंड्स ने वो वीडियो नहीं देखा तो वो वहाँ प्लेलिस्ट में जाके वो देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पूछा कि मैकेनिकल पेंसिल की थिकनेस कितनी होती है, point three M M, point four M M, point five M M या ऑल। तो फ्रेंड्स आप सभी को पता होना चाहिए कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो मैकेनिकल पेंसिल होती है उसकी जो थिकनेस होती है ये सारी होती है, यानी point three M M, point four M M और पॉइंट फाइव एम एम तीनों प्रकार की जो है आपकी मैकेनिकल पेंसिल होती है। और अगर बात करें तो कैसी होती है दिखने में, तो फ्रेंड्स ये रही कुछ इस तरह की मैकेनिकल पेंसिल होती है फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, ये रहा मैकेनिकल पेंसिल्स का इमेज। ओके फ्रेंड्स, आइए friends next question. Friends next question है फ्रेंच कर्व किसके लिए यूज होता है। फ्रेंड्स इससे पहले मैंने जो वीडियो थ्योरी वाली क्लास बताई थी उसमें आपको बताया था कि इसका यूज कहाँ कहाँ पे होता है। तो फ्रेंड्स वो थ्योरी थी, अब ये क्वेश्चन आ गया कि इसका यूज कहाँ पर होता है, यानी फ्रेंच कर्व का यूज हम कहाँ करते हैं। फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन है इरेगुलर शेप्स यानी के लिए बनाने के लिए, या कर्व्स बनाने के लिए, या एंगल्स ड्रॉ करने के लिए, या इंक्लाइन लाइंस को ड्रॉ करने के लिए। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर होगा option number A irregular shapes. Friends जो फ्रेंच कर्व होता है उसका यूज हमेशा जो बड़े साइज़ के इरेगुलर शेप होते हैं उनको ड्रॉ करने में यूज होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नोट डाउन कर लें। और फ्रेंड्स अगर बात करें कि फ्रेंच कर्व देखने में कैसा होगा, तो फ्रेंड्स फ्रेंच कर्व कुछ इस तरह का होगा फ्रेंड्स होता है। फ्रेंड्स आपने आपको दिख रहा होगा कि देखिए जैसे ये शेप सारी इरेगुलर शेप्स हैं फ्रेंड्स, देखिए ये कहीं से इधर उधर मुड़ी हुई है। तो अगर आपको कुछ इस तरह की इरेगुलर शेप्स को ड्रॉ करना है तो इनके लिए हम फ्रेंच कर्व का यूज करते हैं और फ्रेंच कर्व कुछ इस तरह का होता है। ओके फ्रेंड्स, आइए फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बो इंस्ट्रूमेंट किसके लिए यूज होता है। ओके फ्रेंड्स, तो आइए फ्रेंड्स बो इंस्ट्रूमेंट्स किसके लिए यूज होता है। Option A to draw big circle, to draw small circle, to draw medium circle या नन ऑफ these. तो फ्रेंड्स जो बो इंस्ट्रूमेंट, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि बो इंस्ट्रूमेंट क्या होता है। तो फ्रेंड्स जो बो इंस्ट्रूमेंट होता है उसका यूज हमेशा जो है स्मॉल सर्कल को ड्रॉ करने के लिए होता है। ओके फ्रेंड्स, किसके लिए? स्मॉल सर्कल को ड्रॉ करने के लिए। आइए फ्रेंड्स आपको बताते हैं कि जो बो इंस्ट्रूमेंट होता है कुछ किस तरह का होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये कुछ इस तरह का जो आपका बो इंस्ट्रूमेंट होता है और इसका प्रयोग हम फ्रेंड्स जो स्मॉल सर्कल होते हैं छोटे छोटे उनको ड्रॉ करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? बो इंस्ट्रूमेंट्स का। ओके फ्रेंड्स, याद रहेगा आप सबको। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है to draw centre line we should use. Friends centre line को ड्रॉ करने के लिए हम किस पेंसिल का यूज करते हैं? Option A two H pencil, two B pencil, H pencil या एच बी पेंसिल। तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि सेंटर लाइन किस पेंसिल से ड्रॉ करते हैं। इससे पहले मैंने फ्रेंड्स आपको इन सब चीज़ों के बारे में बताया, तो अब आपको बताना है किससे ड्रॉ करते हैं। तो फ्रेंड्स जो सेंटर लाइन होती है हमेशा उसके लिए option A two H pencil का यूज करते हैं। ओके फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा भी है to draw centre line we use two H and three H. Friends two H के साथ थ्री एच पेंसिल का यूज भी सेंटर लाइन ड्रॉ करने के लिए यूज होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको आप नोट डाउन कर लें कि टू एच और थ्री एच का यूज सेंटर लाइन ड्रॉ करने के लिए होता है। आइए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है for making boundary lines we use. Friends boundary lines को बनाने के लिए कौन सी पेंसिल का यूज करते हैं? H pencil, H B pencil, F pencil या बी पेंसिल। तो फ्रेंड्स जो इसका सही आंसर होगा कि बाउंड्री लाइंस ड्रॉ करने के लिए option B H B pencil का यूज करते हैं। और आपको मैंने एच बी की फुल फॉर्म भी बताई थी। जो फ्रेंड्स जो एच बी की फुल फॉर्म होती है वो होती है हार्ड बॉन्ड। क्या होती है फ्रेंड्स? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पिछले वीडियो में बताया था कि एच बी की फुल फॉर्म होती है हार्ड बॉन्ड। ये भी काफ़ी बार पूछा गया है कि एच बी की फुल फॉर्म क्या होती है, तो उसकी फुल फॉर्म होती है हार्ड बॉन्ड, हार्ड बॉन्ड। और जो इसको इसका यूज होता है जो बाउंड्री लाइंस होती है उसको ड्रॉ करने में। Okay friends, friends next question है which pencil is use to draw circle and arc. Friends जो सर्कल और जो आर्क होते हैं उसको ड्रॉ करने के लिए हम किस पेंसिल का यूज करते हैं? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है three H pencil, H pencil, बी पेंसिल या टू बी पेंसिल। तो फ्रेंड्स जो इसका सही आंसर होगा कि सर्कल और आर्क को ड्रॉ करने के लिए कौन सी पेंसिल यूज करते हैं, तो इसका सही ऑप्शन होगा option number B H pencil. हमेशा याद रखना कि एच पेंसिल से हम जो आपके सर्कल और जो आर्क होते हैं उनको ड्रॉ करते हैं। ओके फ्रेंड्स, सर्कल तो आपको पता होगा, गोला और आर्क मीन्स छोटे छोटे टुकड़े होते हैं जो गोले के। ओके फ्रेंड्स, चाप बोलते हैं हिंदी में उनको। Okay friend, friends next question है which pencil is use to draw complicated drawing. Friends complicated drawings के लिए हम किस पेंसिल का यूज करते हैं? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है three H pencil, four H pencil, five H pencil या सभी। तो फ्रेंड्स जो इसका यूज, इसका जो यूज होता है इसके लिए सभी पेंसिलों का यूज होता है, ये सारी। तो friends three H pencil, four H pencil और फाइव एच पेंसिल, इन सभी पेंसिल्स का यूज जो आपकी कॉम्प्लिकेटेड ड्राइंग्स होती है ENGINEERING DRAWINGS में, उनका यूज, उनमें यूज होती है किसका? Three H, four H and five H pencil किसमें यूज होती है फ्रेंड्स? कॉम्प्लिकेटेड ड्राइंग्स में। ओके फ्रेंड्स, आपको समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है for lettering which pencil use in engineering drawings. Friends engineering drawings में लेटरिंग के लिए कौन सी पेंसिल का यूज करते हैं? H pencil, two H pencil, two B pencil या both H and two H pencil. Both and B means both H and two H pencil. तो फ्रेंड्स जो ENGINEERING DRAWINGS में जो लेटरिंग होती है उसमें जो है फ्रेंड्स आपकी एच पेंसिल और टू एच पेंसिल दोनों का यूज होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेटरिंग मीन्स फ्रेंड्स जो हम लिखते हैं ENGINEERING DRAWINGS में ए बी ये सब, तो इसके लिए हम एच और टू एच पेंसिल यानी इसका ऑप्शन होगा option number D both A and B, इन दोनों का यूज जो है आपका ENGINEERING DRAWINGS में लेटरिंग में होता है। ओके फ्रेंड्स, और एक बात और फ्रेंड्स, जो लोग अभी हमारे चैनल पर नए हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर engineering drawings, units and measurement, basic science, current affairs, railway से रिलेटेड और इलेक्ट्रीशियन सारे वीडियोज अपलोड किए जाते हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और जो लोग नए हैं जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स, वो हमारे चैनल को नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा तो सब उस पर क्लिक कर बेल आइकन को दबा दें। इससे ये फ़ायदा होगा कि जब कभी मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। आइए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है इंकिंग पेन की जो निब होती है फ्रेंड्स, उसके वो किस चीज़ की बनी होती है? जो उसकी निब होती है मीन्स आगे की जो निब वो किसकी बनी होती है? तो फ्रेंड्स आपके ऑप्शन है कॉपर, ब्रास, टूल स्टील या कास्ट आयरन, यानी तांबा, ब्रास हो गया, टूल स्टील या कास्ट आयरन। फ्रेंड्स जो आपको पता होना चाहिए कि जो बो इंस्ट्रूमेंट्स और जो इंकिंग लिंक इंकिंग पेन और स्क्रूज होते हैं वो हमेशा टूल स्टील के बनाए जाते हैं। तो जो फ्रेंड्स आपके जो आपके फिटर और जो मैकेनिकल वाले ट्रेड वाले होंगे उनको ये सब पता होगा कि वर्कशॉप में उसी का यूज होता है। कौन सा टूल स्टील, बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, which pencils use to draw construction line. Friends construction lines में कौन सी पेंसिल्स का यूज किया जाता है? H pencil, two H pencil, H B pencil या बी पेंसिल। तो फ्रेंड्स हमेशा जब भी कंस्ट्रक्शन लाइंस ड्रॉ होती है तो उसमें हमेशा एच पेंसिल का यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स याद रहेगा कंस्ट्रक्शन लाइन में हमेशा एच पेंसिल का यूज किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, आइए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेट स्क्वायर कितने प्रकार के होते हैं? इससे पहले फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कि कितने प्रकार के होते हैं और उनके क्या-क्या उनसे यूज होता है, तो ये सब मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है। जिन लोगों ने वो नहीं देखा तो पहले आप उसको देख लें, देख लें फ्रेंड्स। इससे पहले पाँच छः वीडियोज अपलोड हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स सेट स्क्वायर कितने प्रकार के होते हैं? आपके ऑप्शन है वन, टू, थ्री या फोर। तो फ्रेंड्स जो इसका सही आंसर होगा सेट स्क्वायर दो प्रकार के होते हैं। आपको बताया भी था 45, 45, 60 और दूसरा था आपका 90 और थर्टी और सिक्सटी। तो फ्रेंड्स कभी-कभी पूछा भी जाता है। ओके फ्रेंड्स, और सेट स्क्वायर कुछ देखने में इस तरह का होता है फ्रेंड्स, ये आपको दिख रहा होगा और आपने कभी देखा भी होगा आपके प्रकार बॉक्स में और शायद यूज न किया हो कभी। तो फ्रेंड्स ये रहा। तो फ्रेंड्स आपको दिख रहा होगा जैसे कि ये हमेशा एक कोण तो 90 डिग्री का, ये वाला तो 90 डिग्री होगा, और जैसे यहाँ पे दिख रहा है तो ये आपका एक 45 और ये 45, तो टोटल मिला के जो आपका होता है 180 डिग्री। तो ये होता है सेट स्क्वायर और ये हमेशा टू टाइप्स के होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Okay friends, friends next question, next question है by using set square we can draw. Set square का यूज किसके क्या क्या ड्रॉ कर सकते हैं हम सेट स्क्वायर से? तो ऑप्शन ए पैरेलल लाइंस यानी समांतर रेखाएं, परपेंडिकुलर लाइंस, एंगल्स या सभी। तो फ्रेंड्स जो इसका आंसर होगा कि सेट स्क्वायर से सभी चीज़ों का, पैरेलल लाइंस का भी, परपेंडिकुलर लाइंस का भी, एंगल्स, सभी चीज़ों का हम ड्रॉ कर सकते हैं। तो कैसे फ्रेंड्स, ये अभी आपने ऊपर देखा जो ये सेट स्क्वायर है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स इससे हम हॉरिजॉन्टल लाइंस, पैरेलल लाइंस, इससे हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ कर सकते हैं और इनसे फ्रेंड्स एंगल ड्रॉ कर सकते हैं। देख रहे हैं आप 90 डिग्री का 45 और 45 के एंगल हम ड्रॉ करते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपको पता चल गया होगा अब। ओके फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो फ्रेंड्स आ गया कि हम बार बार यूज करते थे एच बी, एच बी, तो ये क्या होता है, एच बी की फुल फॉर्म क्या होती है? इससे पहले वैसे मैं आपको बता चुका हूँ, hard blade, hard bond, heavy blade या हार्ड बेस। तो फ्रेंड्स जो एच बी होता है उसकी फुल फॉर्म होती है हार्ड बॉन्ड। ये फ्रेंड्स आपके प्रीवियस ईयर में जो है रेलवे का जो पेपर हुआ था उसमें पूछा गया था एच बी की फुल फॉर्म, और I T I में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था इंजीनियरिंग ड्राइंग्स में।
फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंसिल की लेड किसकी बनी होती है? Option A graphite, option B clay, option C both graphite and clay और डी कार्बन। तो फ्रेंड्स जो आपको पता होना चाहिए कि जो पेंसिल होती है उसकी जो लेड बनी होती है ग्रेफाइट और क्ले यानी मिट्टी दोनों की बनी होती है। और अगर हम उसमें जो है क्ले का परसेंटेज जो है इंक्रीज कर दें तो फ्रेंड्स उसकी हार्डनेस जो है वो बढ़ जाती है। तो फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर क्ले की परसेंटेज, क्ले की परसेंटेज को बढ़ा दे तो उससे क्या होगा, तो उससे पेंसिल की हार्डनेस बढ़ जाती है। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, main line and final line किससे ड्रॉ होती है? आपको बताना है कि जो मेन लाइन और फाइनल लाइन्स हम किस पेंसिल से ड्रॉ करते हैं। तो option A soft pencil, option B hard pencil, option C mechanical pencil और option D none of these. तो फ्रेंड्स हमेशा आपको याद होना चाहिए कि जो मेन लाइन और जो फाइनल लाइन होती है फ्रेंड्स वो हमेशा हार्ड पेंसिल से ड्रॉ होती है। हार्ड पेंसिल से इसलिए ड्रॉ करते हैं फ्रेंड्स कि अगर हम मेन जिससे कि वो मिटे ना, ये हार्ड मेन लाइन और जो फाइनल लाइन हमेशा हार्ड पेंसिल से इसलिए ड्रॉ करते हैं फ्रेंड्स कि जिससे कि वो मिट भी जाए तो हमें पता लग जाए, इसलिए हम हार्ड पेंसिल से इसको ड्रॉ करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये थे जो आपके ENGINEERING DRAWINGS के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे, उनका जो कलेक्शन था फ्रेंड्स ये था। तो फ्रेंड्स ये आपको कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो फ्रेंड्स लाइक करें और शेयर्स ज़रूर करें और करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएँ कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो नेक्स्ट सीरीज़ अपलोड की जाए कि ना की जाए। और फ्रेंड्स जो हमारे चैनल पर अभी नए हैं और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को GYAN RATH को फ्रेंड्स सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब्स का बटन दिख रहा होगा तो उस पर क्लिक कर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें। इससे ये फ़ायदा हुआ कि जब कभी फ्रेंड्स मैं नई वीडियोज़ अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। फ्रेंड्स हमारे चैनल पर ENGINEERING DRAWINGS, बेसिक साइंस हो गया और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड हो गया, करंट अफेयर और रेलवे से जु-, जो जुड़ी इन्फॉर्मेशन होती है वो पल पल की अपडेट्स आपको दी जाती है। तो इसलिए फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करना, GYAN RATH चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you friends, next video जल्द अपलोड होगा। Thank you. आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।